हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे पांच सा डाया का 90 डिग्री बैंड बनाने में वह भी तीन कार्ड में और 12 सेंडर लाइन में जितना बाया डाया हो उतना ज्यादा सेंडर लेने से आपका बैंड एकुरेट बनता है कि इसके लिए हम यह किड्या करके रखें आप देख सेकते हैं उसका तीन सेंडर करके रखें हैं जो पर से दीखने में आभी आठ दीक रहा काई है इसका नीचे हिस्पालीण है नीचे चाहर रह जाता Soci यह है अब उपर से साथ दिखता है नीचे पांच रह जाता है तिन दो पांच नीचे रह जाता है यह जो एक दो तीन चार पांच और नीचे भी रहता है और बराबोर आता है तो चलो शुरू करते हैं मुथ और पांच सो ड्याज पाइप ओडी होता है है तो इसको पहले आप क्या कर ना है इसका सी अब निकल लेना है इसका पाइप का पांच सो आट का सिए आभ होता है पांच सो आठ इन्टू 3.141 यह होता है सिय इसको गिना करने से 15 साथ 95.62 होता है इसका सिय हम 12 सेंटर लाइन में करेंगे तो यह सिय आप को 12 सेंटर लाइन बराबर हिस्से में बाढ़ लेना है तो 15 साथ 95 divided by 12 तो आपका आता है 199.4 मतलब यह जो पाइप आप राउंड देख रहे हैं इसका एक जगा से यहां से यहां का दूरी होगा 199.4 मतलब हाँ पाइप को चारो और 199.4 करके आप मार्किंग करते जाएंगे तो पूरा पाइप बराबर हिस्से में बाढ़ जाएगा एक से पहले एक सेंटर लेन ऐसे माल लेना है उसके बाद दोनों साइड करके मार्किंग करते जाने के बाद सेंटर लेन खीज लेने से अपका सीअब बराबर इस 12 हिस्से में बाढ़ जाएगा यह हो गिया तो सेंटर लेन मनने का काम अभी उसका कार्ड मार्क निकलना है पहले उसके क्या करेंगे इसके लिए सीअब इंटु डिग्री वाला फर् पर्मूला क्या है वह है सिएप इन्टू दिग्री डिवाइड़ बाइड थी सिक्स्टी इन्टू इन्टू काट अब जीतना काट में बनाएंगे तो हमको इसको इस अब जोने से कितना है मेरा सिएप कितना आया है 15 पाचानव बाइड पॉइंट शिक्स्टू इन्टू दिग्री के में बनाएंगे 90 डिग्री का इन्टू 90 डिवाइड बाइड यह होगा इसको करने से 360 इन्टू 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 काट अम तीन काट में बनेंगे तो इसको कल्कुलेशन करने में आता है 66.48 यह हो गया मेरा बड़ा काट मर्क बिग काट मर्क कह सकते हैं बड़ा काट मर्क जो भी कहें बिग काट मर्क इसकोल टू 66.48 मतलब यह जो हिस्सा है पहले बड़ा बाला लाइन में यहां आपका बैठेगा 66.48 इसका उल्टा साइड यह जगा भी बैठेगा 66.48 अब सवाल आता है इसमें कितना आएगा इसमें कितना आएगा और इसमें कितना आएगा यह तो हम सेंटर लेन मा रहे हैं मतलब यह 0 ही होगा मतलब यह ही जगा में यह रहेगा इसके बाद यहां से यहां त्यच्छा हो इसका हम जीरो पाकड़े तो यह अगा जीरो डिग्री है तो यह होता है 30 डिग्री और यह होता है 60 डिग्री और यह 90 डिग्री यह मेरा 90 डिग्री का मान निकाल गया यह होता है 66.48 अभी क्या करना है आमको 60 डिग्री का मान निकालना है यह 30 डिग्री 60 डिग्री का 60 डिग्री का काट मार्क हम निकालेंगे 60 डिग्री का काट मार्क इकॉल टू साइन शिक्स्टी डिग्री इसकोल टू जो आएगा स्यक्स्टी से साइन शिक्स्टी डिग्री होता है 0.866 0.866 होता है इसके साथ फूल काट मार्क आपको गिनना है मेरे क्या है यहां फूल कार्ण मार्क 66.48 अब इसको हिसाब जोडने से आयगा 57.57 यह होता है दूसरा काट मार्क मतलब एक 60 डिग्री बाला जो है इसका काट मार्क मतलब यहां जो आएगा मापी यह होगा आपका 57.57 हैं कि हो गया अभी निकालना है तीसरा मतलब तीस डिग्री बाला जिस डिग्री क्या करना है तीस डिग्री का करना मार्क निकलने के लिए 30 degree काड़ मार्क निकलने के लिए क्या करना होगा साइन 30 degree इकोल टू जो आएगा मतलब होता है 0.5 इसका साथ full काड़ मार्क जो है बड़ा काड़ मार्क इसका साथ गिनना है 66.48 तो आपका कितना आएगा इसको हिसाब जोने से आएगा 33.24 यह होता है 30 degree का काड़ मार्क आपका एक काड़ मार्क हो गया बड़ा काड़ मार्क हो गया 66.48 बड़ा काड़ मार्क बड़ा नाइन्टी डिग्री का काड़ मार्क यह जो नाइन्टी डिग्री है यहां का काड़मार इधर भी यह 90 डिग्रिया इसको उपोजित गिनने से यह होता है यह 0 होने से यह 30 डिग्री यह 60 डिग्री और यह 90 डिग्री का काड़मार्क हो गिया आपका 66.48 मतलब 60 डिग्री काड़मार्क हो गिया यह 60 डिग्री का और यह 30 डिग्री का मतलब 60 डिग्री का यह जागा बैठेगा हर तीन जागा में अईसा है स nessa तीन होगा अभी किस कहां कहां डलना है जैसे मेरा जो कार्मार्क निकला है यह 60 रिउड़ी है 57.57 इहां बैठा इसका इधर बैठेगा ओपोजिट इसका डायोर 57 और निचे तरफ जो है इहां बैठेगा 57 इहां बैठेगा 66.48 और 30 डिगरी कर्मार्क यहां बैठेगा यह जगा यह जगा कितना है 33 इहां इसका इधर बैठेगा यहां 57.57 बैठेगा यहां 66.48 बैठेगा इसका इधर बैठेगा 57.57 इहां बैठेगा 33 ऐसे भी यहां भी आएगा आपका 33, यहाँ आएगा 33, 33.24 तो डालने हम भूल गएं, यहाँ भी आएगा 33.24, तो ऐसे मार्किंग करने के बाद, आपका, हम लेड़ प्रेंशिल से दागी दे रहे हैं, ऐसा होगा, ऐसा हने सापका बार सेंटर लाइन का मापी मिल गया, कितना भी डाया का पाइप हो, पहले आप सियब निकालिए, 12 सेंटर लाइन उसी हिसाब से डिवाइड कीजिए, और एक फॉर्मॉला के आप सियब डिगर हिसाब से निकालिए, उसके बाद यह जो यह साइन 60 डिगर का जो रिजाल निकालता है, आपका काल्कुला नहीं उसे से यह जो मार्क है आप नोट करके रखने से भी आप निका अब होता है जो मापि हम लिये हैं कितना लेना है इसका भी एक फॉर्मॉला है तो इसके लिए क्या करना है अगर तीन काट में बैंट बनाएंगे तो हर काट में आपका कितना है 15 डिगर में काट रहा है इसके लिए तेन 15 डिगरी इकोल टू जो आएगा इंटू आपका जो बैंट रेडियास बैंट रेडियास करने से आपका आजेगा यह पायान थू शिक्स फाइब इंटू बैंड रेडियास अब चल्डवर शेज बना सकते हैं आठ सो से बना सकते हैं कि विए विडाय साफ बनाएंगे तो आप रहाम से आपका हो जाएगा 0.267 इंटू रेडियास अगर इसको 600 रेडियास में बनाएंगे 500 डाया का पाइप तो आपका पहला जो पीस है उसको आएगा अगर इसको 700 रेडियास में बनाएंगे 800 रेडियास के मेरा इसाब निकला हुआ है उसी हिसाब से हम बता रहें उसके लिए आएगा तो पहले क्या करना है इस जो रेडियास नहीं जो पार्ट एग जो पार्ट ये जो पार्ट है इसको लेना है इसका दिगुना 320 ए इसका लेना है ओ वही 320 अश्कैक्री बारा हिस्सा आधी पार्ड भरार हिस्सा तो हम मार्क नहीं किये, और फिल से उसका आधा मतलब वान सिक्स्टी अगर इसको आठ सो ड़या में बनाना है, तो लेना है आपका दो सद चावदा, इसका दूगना हो यह होगा, चार सो आठाइस, यह भी होगा चार सद आठाइस, और आखरी में फिल दो सद चावदा, अग अगले में हम रेडिया स्काइब से कैसे बैन बनाएं, तीन कार, चार कार, पांच कार, छे कार, कोई भी कार का हो, उसमें हम डिटल, रेडिया स्काइब से हिसाब से कैसे बनाएं जाई, उसके बारे में हम बात करेंगे, उमीद करते हैं आज का भी हो, आपका समझ में आया ह प्रुटर्टै